तो आप दक्षना फाम्रेशन से रिलेटेट मैं एक प्लेइलिस्ट बना चुका हूँ इसके अंदर मैंने लगबग सारी चीज़ों को एक्सपेंड के लेकिन तिर भी बहुत सारे डाउट्स बच्चों के आए मैंने मैक्सिमिमम डाउट्स को कमेंट सेक्षन में क्लियर दर लिया है लेकिन से भी आब अब ऐसा तो है नहीं कि सारे वीडियो के कमेंट सेक्षन में जाका है हर एक चीज़ के कमेंट के रिप्लाई को पढ़ोगी इसने मैंने जो भी डाउट्स बच्चों के हैं उसको सोल करने के पुछिश करूँगा पैया मैं इस टाइम क्लास ठोल्ट में हूं और मैं यह जानना चाहता हूं कि इस टाइम फॉर्म फिल हो रहे हैं या नहीं इसके बारे मागर आपको पहता कर रहा है तो आप दक्षना की जो ओफिशिल वेबसाइट है आप उसको भी चेक कर सकते हो आप वहां पर जाके चेक करोगे अगर फोर्म अवैलेबल है तो भर दीजे एड़ दे फो में पया जी मैं यूपी बोर्ड का स्टूडेंट हूं इंग्लिश वीरियम का और मैं यह जानना चाता हूं कि पेपर का लेवल क्या होगा कौनसी बुक से मैं एंट्रेस की तैयारी करूं पर पेपर ये लेवल के बात करूं तो मैं लिए जही मेंस और नीट के लेवल के कि तरीके साथ हैं अर्ट पेपर उसके आउट होते नहीं चेंके जूहा हूँ हो पेपर हुआ जाते हैं भाखर किकी को देते नहीं तो पीशिंस अंपको कहीं पर मैं नहीं मिएंगे जइमेश और नीट के आप ईपएकों पयंच मीलिए अपन करने के सब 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 upgraded के तो हाँ आप फूम भर चुका है विछ से क्या काता है के नमबर आता है अगर सब्सक्रास की बीया जएक बार हो सब्सक्राइबिक के हो सब्सक्राइब का बताइग का ले रीकाषार हो गुट्यस का फूम बारे मोयं किसी के छोग मिलेगा ने जिस는데 ब court कहा बढ़ेगा दक्षना के लिए उसके पास लेक आएगा और फोम बढ़ सकता है मैं अलड़ी वहां से पढ़ चुका हूँ तो मैं भी फोम बढ़ नहीं सकता है और जो को फोम बढ़ रहा है वो मेरे साथ डिटेल भी कॉंटेक्ट में हैनी तो वो में भी होम शेयर करने सकता है मैं आपको मादा नहीं सकता है क्या कर दिल पढ़ने लेकिन नॉर्मल डिटेल से आपस कूछी जाती है कि मादा विदा क्या कत्या वगरा उसके बारे ने जो इन्फोर्मेशन है वो आपके स्कूल को में जाएगी टेंट में नॉर्मली एक एडिस्ट होता है और दोनों की इ कर सकते हैं उसके बारे जादा पेंचिन मत पोगों इसको जालो बहुत सकते हैं फोर्म कब आया है थोड़ी पहता आप उन्से कोंटेटर सकते हो बताब याद दिलाते रह सकते हो ताकि वह अपनी मेल को पहले मुटान चेक करते हैं मेरा सब्मीट का ऑप्शन नहीं आ रहा ह कि अच्छे internet connection में जाके आपको पास सब वीडियो का option आ जाएगा रिपीटर भी admission ले सकते हैं क्या एक तो ट्रमिलोजी को बहुत कंफ्यूजिंग बना रहा है फिर से रीट की वह भी एक लिए किसे repeat ही कर रहा है चीज़ हो यहीं उसको normal dropper बोल देते उसके बाद dropper अदो फिर से तेयारी करता है तो उसे repeater बोल देते राकिनों तो उससे थोड़ा बुरा नहीं लए एक नहीं terminology इंट्रड्यूस करती है तो यह बात समझाता हूँ आप दक्सना की नेफसाइट पर जाएए बापे फोर्म ओपर होगा उस फोर्म में passing year जो पूछते हैं उसमें अग क्लास में फोर्म बरसता हूँ प्लीज रिप्लाई तो यहरा आप एंट्र में बरसते हो एंसे इसमें लिए नाम आगया है तयारी के लिए क्या क्या पड़े पढ़े इस बार के सिलेबस पर बहुत सारे चेप्टर डिलीटेड है आपने नया सिलेबस अपडेट क्यों नहीं किया जेडी इस्टी में 12 का पेपर हाड आता है क्या किस लेवल का रहता है ब्लीज बताईए और आपने 2025 का वीडियो नहीं बनाया तयारी के लिए नोर्मली आप एंसे आडी भी बुक्स बगरा पड़ सकते हो जो आप नोर्मली पड़ते हो इसके लावा कुछ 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 कर सकते हो मतलब एक्स्टीम लेदा हाड कुछ नहीं आता है जही मेंस को नीट के लेवल के रहते हैं और जो मेंदल एक एक अग्जाम होता था एंटी एस से करके उस लेवल के आप उसके पुरानी सी बुक हो आप यह लाइबरी बगरा में महां से इस्टीम कुरवा के थोड प्रशेस उल्मोस्स सेम लता है सीलेबस की लिए इसको ओफिशन वेब साथ यह दिख सकते हो वहाँ पर आको सीलेबस मिल जाएगा वो टाइम प्र चेंज होता है तो आप वहां से इसलेबस आपको मिलेगा इसके लावा जाना चीज़ेंगे चेंज हुई नहीं है इसलिए म विया दक्षना में पैसे दे कर एंट्री लिया जा सकता है किया जैसे की X9 प्रवादे फांडीशन में होता है कि जेन वी के बाहर के बच्चे वहां फीज देकर एडमिशन लेते हैं नहीं आद दक्षना में पैसे देकर आप एंट्री नहीं ले सकते हो उसका एक ही तरीका है एक्जाम दो और एंट्री लो दक्षना का जो मैरी मोटीव है वो financially एसे सड्रीको सपोर्ट बढाया जो पैसे देकर कोच्चिंग नहीं कर सकते हो तो दक्षना दाने के अज़र होता है आप दूसरी कोचिंग भी जोिए कर सकते हो दक्षना उनकी लिए जो पैसे देकर कोचिंग को फोर डाइट कह सकते हैं उननी के लिए दक्षना को स्टार्ट किया किया है तो या दक्षना में आप पैसे देकर रंटी नहीं ले सकते सर मेरा रोल नमर आए गया है उसमें 28 मार्च को एक्जाम है और 20 February तक DSF फोर्म फिल करना है ये क्या होता है तो है DSF क्या होता है उसके अंदर बेसिकली जिन नॉर्मल चीज़ा पूछते हैं या आप दक्षना में क्यों आना चाहते हो अगर आप लाइप में आगे कुछ अचीव कर लेते हो तो आपके क्या wisdom है आप किस तरीकी के सोच रखते हो उसके बारे में थोड़ी बहुत डिटेल्स पूँचते हैं वो अपनी website में डालता है जो scholars का एक option होता है कि जो जे student जैसे पढ़े है वो उनके इन चीज़ों के बारे में क्या thoughts है आप चाहो तो दक्सना की website को वेजिट करके मात में जो बच्चों के response है उनको भी देख सकते हो इस तरीके से कम्यपूश भरना होता है उसके बैसिस पर डिएसे का phone पर सकते हो सार ड्रोपर स्टुडेंट की classes किस महने से start होती है जब मार्च में एक्जाम होता है पाया, since I have been selected for the JDST, so can you please tell me from when the session will start or when we will be called for the valley? पुचाहाएप ड्रोपर स्टुडेंट हो पले आप टेंट ये बात जारे हो लिएंट में क्लास का बिश्टाट हो उसका कमपेटिशन एक्जाम देदेगा वह बेश मासी चला देगा उसके पांच साथ दिन माद आपको आपको गुडा ले जाता है साब सपाई बगारा कर ली जाती है बुक्स बगारा सब एड़िस कर ली जाती है बोचार एक दो दिन की टीचर सब्सक्राइब चुटी ले लेते हैं थोड़ा दिलेक्स हो जाते हैं उसके बाद से आपके तहरी शुरू हो जाती है आपकी नोलेज को चेक कर शुके तूर रेटन टेस्ट इसके नोलेज को चेक नहीं करने वाले जो डीटेस आपने बढ़िए कि मेरा ऐसा ऐसा गर है मेरे फेमिली इंकम यह उन सब चीज़ों को कंफर्म करेंगे प्राइवेट से ही बढ़ा था एलिजीबल हो गए एकजाम वी डिये और सलेक्शन भी हो गया इंटर्वू है आटाइस को आप एक बार बता दीजिए प्राइवेट से हैं तो इंटर्वू में नहीं डिस्क्वालिफे होंगे इसकुल की एनवल खर्चा कम है तर प्राइव प्राइवेट स्कुल का जो डाउप वज्जोग हो था कि प्राइवेट स्कुल वाले भर सकते हैं उसका क्लिए रिजल्ट दो से चार हपते में आ जाएगा फिक्स है क्या पिछली बार तो अलगबग दो महीने बाद आया रहा है उसके एक दिन बाग दक्षना अपना फाइ नॉर्मली बिस्ट दो तीन साथ यह हो रहा है तो रिजल्ट की एक्सपेट डेट आप अंदाज लगा सत्ते हो कि सीवेट का जो रिजल्ट रिलीज होगा प्रद क्लास उसके एक दो दिन आगे पीसे आप रद क्लास आ जा जाएगा एकन में स्योर नहीं बोल रहा हो कि आही मैक्सिमम माक्स इसे कोई चीज होती नहीं फिर बे महीं ही बना कि मैक्सिमम माक्स पॉर सेलेक्शन इस सारी कुछन अपसई कल दो एक बिलत नाइगा बाकी मिनिमम माक्स में आपको पहले वदा चुका हूँ कि आपके सारे जो सब्जेट्स आप अपकर रहे हो चार उन में स जाएगी सेलेक्शिन की। पहीया एक्जाम का सेंटर कहां आता हैए?" प्लीज रिपलाई》 एक्जाम सेंटर नर्मली आपके डिस्टिक्क्त के जियनवी में में और उसके पाश वाले डिस्टिक्त के जयनवी में आuman्मि आ सपता है। जयादा तो तй में आय। जादा दूर आपका सेंटर आने के चैसेश नहीं है इसके बार में क्लियर इंफॉर्मेशन आपको कहीं भे नि मिलेगी जो चीजे मेंने ऑफजर्च हुमे कौन से स्टेट के ज्यादा बच्चे थे तो यार, इंडिनिरिंग में ऐसा कुछ ज़्यादा पैटर्म आपको देखने को नहीं मिलेगा लेकिन मेडिदल में आपको पैटर्म देखने को मिल सकता है कि स्टेट का कोटा, I think होता है क्योंकि बहुत सारे स्टेट में कटफ कम रिखती है तो यार, दक्सना आपके फीचर को बढ़ाने के खोशिस का रहा है वो चाहता है कि वो बच्चा महा से पढ़े और सलेक्ट हो दाए अब मालनों कोई दो स्टेट है, A और B दोनों में मेडिकल की कटफ अला दलो भी जाती एक में आपको स्टेट कोटागी मिल जाएगी 536 माक्स पर और एक में मिलेगी आपको 620 माक्स पर और सपोस को दोनों के बराबर माक्स है अब ज्यादा चांसे किसके है, विडिकल के प्रोलेज में दाने की जिस इस्टेट की कटफ करम में उस बच्चे के है इसलिए हो सकता है, दक्समा में शायद यह ची जबी में अटर कर बाग इसके बारे में शोरेटी से आपको ज्यादा तो नहीं बता सकता है विए रिश्यो थोड़ा बहुत चेंज होता रहता है बाग रहा रफ्ली 300 मेडिकल और 300 जैएग रहता है, अगर जैएगे बौइज ज़्यादा लिया, तो मेडिकल की गल्स ज़्यादा करने बड़ी होस्टल तो फिक्स है न, कि गल्स है इस बोज तो बोज भोड़न में इतनी सीट्स है तो आप एक तरिक बार पहले वह चुकिए अगर आपका सिलेक्सिन होता भी है सेखंड तिने तो उसके मेल आईगी आपको मेल नइगी आपको मेल जायेगा तौक्छिस करोगा जो तेम उससे कॉंटेट कर सको तो वेबसायट इबर आपको कोई mail id मिलती तो आप उस पर ये अपनी problem उनके साथ शेर दा सकते हो वो बैज सकते हो साइध कुछ solution मिलता है पाकि हाँ second form भर दीजे क्योंकि अगर नहीं बढ़ा तो आप बेसे भावर हो कुछ आपको mail के second form का लिंक करेगा वहूं आप एक्सेस करने सकते हैं तो साथ second form भर दो यार यह था वीडियो आई होप कि आपके सारे डाउट क्लियर होगए हो फिर भी कोई डाउट है तो पूस्ट है ना मैं उसको solve करने की विरको शुकर